पड़ोसी देश बांग्लादेश में उपद्रव और बगावत के बाद बिहार में अलर्ट जारी किया गया है। बांग्लादेश से शेख हसीना निकल चुकी है, वहां से कहा यह जा रहा है कि वो भाग गई, उन्हें निष्कासित किया गया प्रधानमंत्री के पद से, वो इस्तीफा दी और कहा यह जा रहा है कि अब वो भारत आ गई है। वो अपने प्राइवेट जेट से नोएडा के गाजियाबाद उतरी। हालांकि इसका अभी तक आधिकारिक पुष्टि नहीं किया गया है, लेकिन कहा जा रहा है कि शेख हसीना भारत आ गई हैं और अब बिहार के कई ऐसे इलाके हैं जहां पर अलर्ट जारी किया है। बिहार के कोई भी वैसे सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलते हैं, बल्कि नेपाल, पश्चिम बंगाल, वहां से बांग्लादेशी बिहार आते हैं। पूर्णिया, किशनगंज, कटिहार जिले होते हुए ये तमाम बांग्लादेशी बिहार आते हैं। तो ऐसे में इन तीनों ही जगहों पर अलर्ट जारी किया गया है, पुलिस की तैनाती है और बिहार पुलिस को ये कहा गया है कि आप केंद्रीय अर्धसैनिक बल से कांटेक्ट में रहिए ताकि इंफॉर्मेशन सबसे पहले आपके पास आए और आप ग्राउंड जीरो पर एक्शन ले पाए। बिहार पुलिस लगातार केंद्र की अर्धसैनिक बल से कांटेक्ट में है और ऐसे में ये तीन जिले हाई अलर्ट पर है। चेक पोस्ट पर पुलिस की गश्ती है और वहाँ के आम लोगों से को भी ये कहा गया है कि आप भी अलर्ट पर रहिए। अगर आपको थोड़ा भी ऐसा लगता है कि शायद कोई बाहरी आपके ज़िले में आ गया, आपके आसपास में है, तो आप तुरंत पुलिस को बताएं। बिहार पुलिस आपके आसपास रहेगी, आप तुरंत उन्हें बताएं ताकि तो कोई भी दुर्घटना बिहार में ना हो। बांग्लादेशी लगातार बांग्लादेश में जो उपद्रव मचाए हुए हैं, तस्वीरें निकलकर सामने आई। पीएम हाउस में वो लोग चले गए, वहाँ शेख हसीना के घर पर तोड़फोड़ किया गया, रोड पर किस तरीके की स्थिति है, ये तमाम तस्वीर आने के बाद बिहार में भी खूब अलर्ट जारी किया गया है। और ये डर है कि जिस तरीके से बांग्लादेशी बार बार बिहार आ जाते हैं तो ऐसे उपद्रवी जो उपद्रव मचाते हैं वो लोग ना आ जाएं बिहार, इसके लिए बिहार को अलर्ट मोड पर रखा गया है। बताते चले हम आपको कि किसी भी संदिग्ध व्यक्ति या वस्तु की जानकारी होने पर तत्काल स्थानीय थाना और पुलिस अधीक्षक को जानकारी देने का निर्देश दिया गया है। इसके लिए टोल फ्री नंबर 144 32 या फिर 112 पर जानकारी देने को कहा गया है। पुलिस की तैनाती तो आसपास रहेगी ही, लेकिन इसके अलावा एक आपात स्थिति में एक नंबर भेजा गया है, एक नंबर जारी किया गया है। उस नंबर को डायल करके आप तुरंत मदद ले सकते हैं। और इसके अलावा भी लगातार पुलिस की तैनाती है वहाँ पर। बिहार का कोई भी जिला बांग्लादेश से सीमा साझा नहीं करता, मगर सीमांचल के जिलों से अवैध घुसपैठ की शिकायत आती रहती है। ऐसे में पश्चिम बंगाल और नेपाल से साझा करने वाले सीमाओं पर पुलिस और सुरक्षा बलों का अलर्ट जारी किया गया है। जल संसाधन और संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी ने मंगलवार को कहा कि बांग्लादेश में चल रहे मौजूदा घटनाक्रम को सरकार गंभीरता से देख रही है। राज्य सरकार ने किसी भी अप्रिय घटना को रोकने के लिए सीमावर्ती इलाकों में प्रशासन को अधिक सतर्कता बरतने का निर्देश दिया है। और अब शेख हसीना अगर भारत आई है तो कहा यह जा रहा है कि इसका प्रभाव भारत पर भी पड़ सकता है। लगातार हाई लेवल मीटिंग चल रही है। एस जयशंकर और मोदी कैबिनेट के तमाम मंत्री, इसके अलावा विपक्ष के नेता, सभी लोग, राहुल गांधी, तमाम लोगों की मौजूदगी थी। और इस बैठक में देखा गया कि हाई लेवल मीटिंग में जो 20,000 भारतीय बांग्लादेश में हैं, क्या उन्हें लाया जाएगा, इसको लेकर भी लगातार चर्चा चल रही है। हालांकि अब तक ये नहीं कहा गया है कि उन्हें भारत लाया जाएगा, और अगर भारत लाया जाता है तो कैसे, किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अगला कदम होता है, हम आपको जरूर बताएंगे। देखते रहिएगा First Bihar Jharkhand.
26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं झारखंड के छात्रों एवं अभिभावकों के बीच सर्वाधिक विश्वसनीय एवं लोकप्रिय संस्थान गोल, नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट। हमारा विश्वास गोल के साथ।